बिग्ना हर्ता श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा बस अब यही मोदक शेश है इसे खाने के बाद जो होगा उस पर मेरा नियंत्रण नहीं होगा अपने वचन का पालन अवश्य करेंगे प्रभू इसलिए हमें विलम हुआ तो अनर्थ हो जाएगा प्रभू और मोदक खाएंगे तो उनका पेट ही पड़ जाएगा नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं हो सकता वा भवन्तियोस भाग के अंत में तुझ वहां ठेख रहे हूं उसी कक्ष्वे कनेश्टी है कहां गया वह विश्टी मुशाग कहां जाएगा यहीं कहीं होगा अब दुश्टी मुशाग जाओ करने रहेगा धोड़ो उसे धोड़ो दवलो संकड में साहस का परिचे देना होता है अब कुछ भी हो जाए मुझे तो जाना ही होगा क्योंकि अपने प्रभुत्त नहीं पहुंचा तो बहुत देर हो जाएगी क्योंकि अपने स्टालपर बने रहना भी कटेन हो रहा है हम अपनी माया भी ढाल भी नहीं समाल पा रहा है इस देवी का ही अस्त्र पुने मेरी चिंता का कारण बना है अपना पाल तरिपुर सुंदरी ने जिस नारान अस्त्र का अभाहन किया कि यह पूल रूप से क्रियान देथ हो गया तो कितना विनाश उत्पन करेगा इसकी इसकी कलपना करना भी असंभव माता आप दयाम आई है इसलिए मेरी किसी भी हानी से रक्षा करने के लिए आपने मेरे सामने से अक्षय पात्र को ही हटा दिया किन्तु माता मैं प्रथम पूच्चे हूँ यदि मैं ही अपने वचन की मर्यादा नहीं रखूँगा तो संसार में कोई भी अपने वचन का मान रखने के लिए कैसे प्रेरेत होगा इसलिए माता इसका जो भी परेणाम हो जब तक इस अक्षय पात्र में मोदक रहेंगे मुझे उन्हें गरहन करना ही होगा मेरी ही है मैंने प्राहरियों को सचेद कर इन्हें खत्नाई में डाल दिया है किन्तु मैं क्या करूँ माता तो सभी माताओं की माता है उन्हें तो अपनी संतानों की इच्छा बिना कहें ही क्या थो जाती है यह माता यह मुशक जी मेरे कारण संकट में है उनकी रक्षा कीजे माता रक्षा करें उस मुशक का पीछा करो ये तो माता के चमतकाल से संभव है आपको अने को धनेवाद माता यदि माता पाल तरपुर सुन्दरी ने नारायन इसको क्रियान विद कर उसका प्रेयोग भी कर लिया तो उसे रोकना संभव होगा नारायन अस्विन असुरो का ही नहीं समस्य शिष्टी का भी विनाश कर सकता है अब तो हमारी ये वाया भी ढाल जैसे हमारे हाथों से छुटने वाली है हम भी सुरक्षित नहीं रह पाएंगे विशोप क्या पोत्र हो ये क्या कर रहा हो तुम ये मायावी ढाल तुमने हमारे उपर से क्यों अटा दी भाता लक्षा कर रहा हमारी अब ना तुम्हानी धाल रहेगी और ना ही तुम्हारा अस्त्र मेरे शक्त का कहीं सत्याना हो जाए ये मायावी ढाल हमारी रक्षा करेगी ये मारी डर्श कर कर रहा गरर क्यों दिए तेरे पुत्र इतना भयाना कन्थुआउनगा कुछ भी हो जाए मेरे पुत्रस देवी का सान्ना हाश्य करेंगे उन्हे प्राजित कर वही बेनी लाका दो मुझे मेरे पुत्र का हाथ भेजकर और ये वेणी वेजकर खुब हास कर रही है ये देवी मैं भी शांत नहीं रहूँगा अपने पुत्रों के भयं करवका मैं प्रतिशोधा वश्या लूगा आज के युद्ध में युवा युद्धाओं के अंत के साथ अंडासुर एक बार पुना विपलो तो माताव नारायन अस्त्र की अपार विना शकूर्जक सर्वत्र वैस्तार होने से कैसे रोकेगी ये माता बालत रिपोर सुंदरी करने क्या जा रही नारायन अस्त्र की उर्जा सेहन कर पाना किसी के लिए संभव नहीं दन्यों माले मट्रो भी नारायन अस्त्र की अधे जर्या मतारायन अस्त्र की अधनी उर्जा सेहन विपलो मता उन्होंने नारायन अस्त्र को भी नित्रव में कर लिया इस कि श्यव्म परान शक्ति गजा हैं अंही बाल स्वरून माता तिर पर सुंदरी के लिए नारायन आश्टर की शक्ति, उनकी शक्ति के छोटे से अंश के समान है आपने वुचित कहा नारायन और जो संपूर्ण है उसके लिए अंश को अपने भीतर समाइद करना कटिन कैसे हो सकता है कदंब वन चारिनी मुनि कदंब कादंबिनी नितंब जित भूधरां सुर नितंबिनी से वितां नवं बुरूह लोचनां धिनवां बुदशामलां त्रे लोचन कुटोंबिनी त्रिपुर सुन्दरी माश्रय कदंब वन वासिनी कनकबल की धारिनी महारह मनी हारिनी मुझे तभी शान्ती प्राप्त होगे जब मैं इस स्तुतिकान के स्थान पर इस देवी की मृध्यू पर होने वाला विलाब सुनूगा आज से बाद त्रिपुर सुन्दरी के सम्मान में आज से नौ वर्ष की आयू की कन्याओं का पूजा होगी जो भी इन कन्याओं को देवी मान का इनकी पूजा करेगा उसे सदा सफलता और सिम्रिद्धी प्राप्त होगी और जो इने तुछ समझ इनका अपमान करेगा वो भन पुत्रों के समान अपने उत्देश कभी सफलता नहीं प्राप्त कर सकी माता बाल त्रिपूर सुन्दरी की इस देवी की जैजे कार का स्वर मुझे किसी विशेले कंटक के सामान जुबराए अप्रभू महाशिव का साथ पाकर इस देवी की संसार लिला का प्रतिशोदा वश्चनूगा मैं प्रभू शीव को मराना इतना सरल नहीं है कल्यान हो कुर्टे अपने आशिरवात को सार्थर कीचिए और मुझे उपाए बताए वही बताने आया हूं मैं बंडा सुर। कि प्रभू महाशिव को अभी आने में बहुत विलम है किन्तु इसका अर्थ ये नहीं है कि तुम बार-बार पराजय का सामना करने पर विवश हो तो गुरुदेव आप विलम क्यों कर रहे हैं वो प्राप करो करो जो तुम्हे निराशा से मुक्त करके शत्तु के जीवन में निराशा भाते करूंगा अवश्य प्राप करूंगा कि तु बताए गुरुदेव के वो क्या है गनपती विग्र करता यान माता आपने अपना कार संपन्न कर दिया अब मुझे अपना वचन निभाने का करता व्यपून करना होगा मुशक आप जहां कहीं भी हैं शीगर जाकर गलेश जी के साहता कीजिए प्रणाम प्रभू आपके ये भाग्त भंडा सुर्देश्ट आपका वहान किया पस्या की पूजा की आपकी सेवा की क्यों इस या शामेना के मंगल मूर्ती मेरे निकट रहेंगे और मेरा मंगल होगा फिर बार बारा मंगल का सामना क्यों कर रहा हूं मैं जैसे आप यहां होकर भी यहां नहीं प्रिताश्री चाहें या ना चाहें रहना तो आपको यहीं होगा प्रभू मैं किसी भी मुल्ले पर तब तक आपको यहां से जाने नहीं दूंगा जब तक प्रभू महाशिव यहां नहीं आ जाते जब तक यह देवी अपनी प्राजय स्विकार नहीं कर लेती जब तक मैं अपना प्रतिशोद नहीं ले लेता मुशक ने उचिटकार था पिताश्री किसी भी अविस्ता में कनेची को यहां से नहीं जाने देगे मैंने जो वचन दिया है उसका पालन में करूँ रभंडासुर किन्तों आप तो मुझसे क्या चाहते हो स्वश्च कहो और क्या चाहूंगा प्रभू यही किम विग्न हर्ता मेरे साथ में होने के कारण विग्न मेरे मार्ग में नहीं शत्रों के मार्ग में हो जिसके लिए मुझे आपसे विग्न करता है अंत्र चाहिए प्रभू हाँ प्रभू कुछ इत्सुना आप ले विग्न करता हैं अंत्र विग्न करता होने के कारण श्री गनेश आठो विग्न कारक अवगुनों के भी नियंत्र खरेगए अलसे, पिरपणता, दीनता, निद्रा, भ्रम, स्वार्थ, निर्बलता और निर्हंकार इन ही नाकारात्मक अवगुनों से बना है विग्न करता यंत्र जो निश्क्रिता, निर्थ्सा और कर्म के प्रती उदासिंता उद्पन कर जीव को प्लब्धी के मार्ग से भटका देता है और उसकी असफलता निश्चित कर देता है तब तो मुझे वह विग्न करता यंत्र चाहिए विखन करता यंत्र चाहिए मुझे पिताश्री कुट्री रश्मिक्रफा पिताश्री माटा कह दी थी हमें किसी से कुछ भी प्राप्त करने के लिए उसे विवस्ट नहीं करना चाहिए किन्तो आप तो उसके वीपरे थी गनेश्ची को निरंतर विवस्ट करते जा रहे हैं आप गर नेकी को उनके वचन से मुक्त कर दीजे ना और उन्हें विवश करने का आप मार्ट कीजे नहीं पुत्री मैं इने विवश नहीं कर रहा हूँ इन्होंने मुझे वचन दिया है जिसे अब इसे निभाना चाहें तो निभाएं अनियथा भांकर यहां से चले जाए पुत्री मैं तो प्रभो की क्रिपा के बिना शून्ने हूँ और विग्न करता यंद्र प्राप्त करना हिसी में उनका अशिर्वात समझता हूँ किन्तु यदि उनको अपने भक्त को निराश करना स्विकार है तो मेरे लिए भी यहीं चिलता है बंडा सुर आप मुझे अवश्य पुकारेंगे ये मुझे क्या धब्रभू अपने भक्त को निराश कैसिख सकती है आप तो मैं विग्न करता यंद्र चाहिए ना मुझसे तो वो भी मैं धूंगा तुम्हें तो वो भी मैं धूंगा तुम्हें वन की अगनी चंदन की लकड़ी को भी जला देती है अर्थात दुष्ट व्यक्ती किसी का भी आहित कर सकते हैं अर्थात है और दो कम्ती अर्था प्रेक्षा प्रेक्षा झाल प्रेक्षा बिंद्धर कर से अज़रिशाफ से कज्क्ती कर से एक कर सकता है कर दो कर सकते हैं